नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। बिहार निर्वाचन आयोग ने मुखिया समेत अन्य पदों के उम्मीदवारों के लिए एक बड़ा अपडेट जारी किया है। उन्होंने कहा है कि चुनाव से ठीक पहले मुखिया समेत अन्य पदों के जो धारक हैं उन्हें अपना संपत्ति का आय व्यय का ब्यौरा देना होगा। बिहार में इस साल होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर निर्वाचन आयोग लगातार अपडेट जारी कर रहा है। राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से जारी अपडेट में बताया गया है कि बिहार में मुखिया समेत त्रिस्तरीय पंचायत के सभी पदधारक यानी कि पंच, Sarpanch, Panchaayat samiti सभी को इकतीस मार्च तक संपत्ति यानी कि उनके चल अचल संपत्ति का ब्यौरा सार्वजनिक करना होगा। इसको लेकर पंचायती राज विभाग ने सभी जिलों को रिमाइंडर भेजा है। इन पदधारकों में मुखिया, उप मुखिया, प्रखंड प्रमुख, उप प्रमुख और जिला परिषद अध्यक्ष, उपाध्यक्ष को अपनी संपत्ति का पूरा ब्यौरा देना होगा। इस संबंध में जरूरी कार्रवाई करने का निर्देश सभी जिलों के पंचायत राज पदाधिकारी को भी दिया गया है। बता दें कि इससे पहले भी विभाग ने ये आदेश सभी जिलों के डी एम यानी कि जिलाधिकारी को भेजा था। इसमें पंचायत के पदधारकों के संपत्ति का ब्यौरा लेकर जिलों के वेबसाइट पर अपलोड करने को कहा था। अब पंचायत चुनाव से ठीक पहले पंचायती राज विभाग ने रिमाइंडर को महत्वपूर्ण माना जा रहा है। बिहार में करीब ढाई लाख त्रिस्तरीय पंचायत के पदों पर मतदान की प्रक्रिया अप्रैल से मई में कराई जानी है। अभी तक आयोग द्वारा सभी स्तर पर तैयारियां पूरी कर ली गई है। पंचायत चुनाव को लेकर मतदाता सूची की अंतिम सूची का भी प्रकाशन करने के बाद नए नामों को शामिल करने का निर्देश जिलों को जारी कर दिया जा चुका है। इसके अलावा राज्य निर्वाचन आयोग ने जिलों के दस चरणों में E V M के मूवमेंट को लेकर भी सुझाव मांगा है। आयोग ने अभी तक सभी बूथों का भौतिक सत्यापन और तर्कसंगत काम पूरा कर लिया है। बिहार में पहली बार E V M के माध्यम से पंचायत चुनाव कराया जा रहा है। पंचायत चुनाव की तारीखों का इंतजार लंबे वक्त से किया जा रहा है। अब पता चल रहा है कि पटना हाईकोर्ट में मामला होने के कारण तारीख घोषित होने में देरी हो रही है। पंचायत चुनाव को लेकर पटना हाईकोर्ट का फैसला दस मार्च को आने की संभावना है। मल्टीपोस्ट E V M मॉडल तीन की आपूर्ति को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने पटना हाईकोर्ट में रिट याचिका दायर की है। हाईकोर्ट से जैसे ही E V M खरीद को लेकर भारत निर्वाचन आयोग को एन ओ सी देने के बाद से हरी झंडी मिल जाएगी और चरणबद्ध तरीके से बिहार में पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी कर दी जाएगी। बिहार पंचायत चुनाव के लिए तैयार हो रहे मतदाता सूची में गड़बड़ी की शिकायतों को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने भी सख्ती दिखाई है। आयोग ने निर्देश दिया है कि अंतिम सूची प्रकाशित करने से पहले बी डी ओ को यह लिखित प्रमाण देना होगा कि प्रकाशित मतदाता सूची सही है। सुधार के बाद उन्नीस फरवरी को मतदाता सूची का प्रकाशन होगा।
उस फाइनल मतदाता सूची के प्रकाशन के समय सभी बी डी ओ को यह लिख कर देना होगा कि मतदाता प्रकाशित मतदाता सूची सही है और विधानसभा की मतदाता सूची में दर्ज सभी नाम पंचायत की सूची में भी शामिल है। राज्य निर्वाचन आयोग ने ग्रामीण विकास विभाग, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के साथ सामान्य प्रशासन विभाग को पत्र लिखा है। निर्वाचन आयोग की तरफ से भेजे गए इस पत्र में तीन साल से एक ही पद पर पदस्थापित पदाधिकारियों को वर्तमान नियुक्ति स्थल से हटाए जाने के लिए कहा गया है। इसके साथ ही इस पत्र में उन पदाधिकारियों की जानकारी भी विभाग से मांगी गई है जिन पर पंचायत चुनाव में गड़बड़ी करने या ठीक तरीके से काम नहीं करने का आरोप लगा है। पंचायत चुनाव से जुड़े हुए और भी ऐसे ही अपडेट के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।